वैदिक काल। वैदिक शब्द वेद से बना है। वेद का अर्थ ज्ञान होता है। भारत में सैंधव संस्कृति के पश्चात जिस नवीन सभ्यता का विकास हुआ उसे उसे वैदिक उसे वैदिक सभ्यता या आर्य सभ्यता से के नाम से जाना जाता है। आर्य शब्द भाषा सूचक है, जिसका अर्थ श्रेष्ठ या कुलीन। क्लासिक संस्कृति में आर्य शब्द का अर्थ है एक उत्तम व्यक्ति। आर्यों का इतिहास मुख्यतः वेदों से ज्ञात होता है। सामान्यतः वैदिक साहित्य की रचना का श्रेय आर्यों को दिया जाता है। आर्यों के मूल निवास स्थान को लेकर मतभेद है, परंतु इतिहासकारों ने इस पर अलग अलग विचार व्यक्त किए हैं। आर्यों का मूल निवास स्थान और विद्वान। कश्मीर अथवा हिमालय क्षेत्र, एल डी एल डी कल, ब्राह्मणी देश, पंडित गंगानाथ झा, सप्त सैंधव प्रदेश, डॉक्टर अविनाश चंद्र दास, देविका प्रदेश, मुल्तान, डी एच त्रिवेदी, दक्षिणी रूस, गार्डन चाइल्ड्स, मध्य एशिया, मैक्स मूलर, उत्तरी ध्रुव, पंडित गंगाधर, पंडित बाल गंगाधर तिलक, Tibet, Swami Dayanand Saraswati, Germany, Hart and Penka, Hungary, Giles. वैदिक काल को दो भागों में विभाजित किया जाता है। पहला ऋग्वैदिक अथवा पूर्व वैदिक काल, जो कि 1500 से 1000 ईसा पूर्व, तथा दूसरा है उत्तर वैदिक काल, जो कि 100 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व में कालांकित है। ऋग्वैदिक काल का इतिहास पूर्णतः ऋग्वेद से ज्ञात होता है। ऋग्वेद में लोहे का उल्लेख नहीं है। उत्तर वैदिक ग्रंथों में लोहे का उल्लेख मिलता है। ऋग्वैदिक के के नदी सूक्त में 21 नदियों का वर्णन है, जिसमें सबसे पश्चिम में कुभा तथा सबसे पूर्व में गंगा है। ऋग्वेद में अफगानिस्तान की चार नदियों कुम, क्रुमु, कुभा, गोमती और सुवास्तु का उल्लेख मिलता है। ऋग्वैदिक में सप्त सैंधव प्रदेश की सात नदियों का उल्लेख मिलता है। ये नदियाँ हैं सरस्वती, विपाशा, पुरुषनी, वितस्ता, सिंधु, शतुद्री तथा अश्किनी। ऋग्वेद में यमुना नदी का तीन बार जबकि गंगा नदी का एक बार उल्लेख हुआ है।
इसमें कश्मीर की एक नदी मरु मरु द्रविदा उल्लेख मिलता है। ऋग्वैदिक में सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक बार उल्लेख हुआ है, जबकि ऋग्वैदिक आर्यों की सबसे पवित्र नदी सरस्वती थी, जिसे मातेतमा, देवीतमा और नदीतमा नदियों में प्रमुख कहा जाता है। सिंधु नदी को उसके आर्थिक महत्व के कारण हिरण्यी कहा गया है तथा इसके गिरने की जगह परावत अर्थात अरब सागर बताई गई है। गंगा यमुना के दोआब एवं उसके सीमावर्ती क्षेत्रों को आर्यनों ने ब्रह्मी देश के नाम से कहा है। आर्यों ने हिमालय और विंध्याचल पर्वतों के बीच का नाम मध्य देश रखा है। कालांतर में आर्यों ने संपूर्ण उत्तर भारत में अपना विस्तार कर लिया, जिसे आर्यवर्त कहा जाता था। चौदह सौ ईसा पूर्व में भोगज कोई एशिया माइनर के अभिलेख में ऋग्वैदिक काल के देवताओं इंद्र, वरुण, मित्र, नासत्य का उल्लेख मिलता है। ऋग्वैदिक काल की नदियाँ, प्राचीन नाम और आधुनिक नाम। अश्कनी प्राचीन नाम और आधुनिक नाम चिनाब। विपाशा प्राचीन नाम, आधुनिक नाम व्यास। पुरुषनी प्राचीन नाम, आधुनिक नाम रावी। वितस्ता प्राचीन नाम, आधुनिक नाम झेलम। कुंभा प्राचीन नाम, आधुनिक नाम काबुल। कुमरू प्राचीन नाम, आधुनिक नाम कुर्रम। गोमती प्राचीन नाम और आधुनिक नाम गोमल। सुवास्तु प्राचीन नाम, आधुनिक नाम स्वात। सदानीरा प्राचीन नाम, आधुनिक नाम गंडक। शतुद्री प्राचीन नाम है और आधुनिक नाम सतलज है। दृशद्युति प्राचीन नाम है और घग्गर आधुनिक नाम। वैदिक साहित्य को श्रुति भी कहा जाता है। श्रुति का शाब्दिक अर्थ है सुना हुआ। भारतीय साहित्य में वेद सर्वाधिक प्राचीन है। वेद चार हैं, एक पहला ऋग्वेद, दूसरा सामवेद, तीसरा यजुर्वेद और चौथा अथर्ववेद। ऋग्वेद, यजुर्वेद तथा सामवेद को वेदत्रयी या त्रयी कहा जाता है। प्रत्येक वेद के चार भाग होते हैं, संहिता, ब्राह्मण ग्रंथ, अरण्यक और उपनिषद। ऋग्वेद में कुल दस मंडल तथा एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त और दस हज़ार पाँच सौ बावन ऋचाएँ हैं। एक हज़ार सत्रह सूक्त शाकाल में तथा ग्यारह सूक्त बालखिल्य में है। ऋग्वेद के दो से सात तक के मंडल प्राचीन माने जाते हैं।
ऋग्वेद के मंडल एवं उसके रचयिता। ऋग्वेद के मंडल और रचयिता। प्रथम मंडल मधुच्छंद मेधातिथि, द्वितीय मंडल गृत्समद, तृतीय मंडल विश्वामित्र, चतुर्थ मंडल वामदेव, पंचम मंडल आत्रेयी, षष्ठम मंडल भारद्वाज, सप्तम मंडल सप्तम मंडल वशिष्ठ, अष्टम मंडल कण्व एवं आंगिरस, नवम मंडल सोम देवता और अन्य ऋषि, दशम मंडल विमदा, इंद्र, शची और अन्य। ऋग्वेद के तृतीय मंडल में गायत्री मंत्र का उल्लेख है। इसके रचनाकार विश्वामित्र हैं। यह संहिता सूर्य देवता को समर्पित है। ऋग्वेद के नौवें मंडल के सभी 114 सूक्त सोम को समर्पित है। प्रारंभ में हम तीन वर्णों का उल्लेख पाते हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय तथा वैश्य। शूद्र शब्द का उल्लेख सर्वप्रथम ऋग्वेद के दसवें मंडल में पुरुष सूक्त में हुआ है। ऋग्वेद के मंत्रों का उच्चारण करके यज्ञ संपन्न कराने वाले पुरोहित को होता कहा जाता है। ऐतरेयी तथा कौष्टिकी ऋग्वेद को दो ब्राह्मण ग्रंथ हैं। पतंजलि के अनुसार ऋग्वेद की एक इक्कीस शाखाएँ हैं। ऐतरेय ब्राह्मण में शुनःशेप आख्यान का वर्णन मिलता है। यजुर्वेद में स्रोत एवं कर्मकांड वर्णित है। यह वेद गद्य एवं पद्य दोनों में है। यजुर्वेद में के कर्मकांडों को संपन्न कराने वाले पुरोहित को अध्वर्यु कहा जाता था। यजुर्वेद की दो शिखाएँ हैं, कृष्ण यजुर्वेद और पद्य और गद्य दोनों में है और शुक्ल यजुर्वेद केवल पद्य में है। यजुर्वेद का अंतिम भाग ईशोपनिषद है, जिसका संबंध याज्ञिक अनुष्ठान से न होकर आध्यात्मिक चिंतन से है। शुक्ल यजुर्वेद की मुख्य शाखा कण्व तथा मंदायिन है। शुक्ल यजुर्वेद की संहिताओं को वाजसनेयी भी कहा गया है, क्योंकि वाजसनेयी के पुत्र याग याज्ञवल्क्य इसके दृष्टा थे। कृष्ण यजुर्वेद की मुख्य शाखाएँ तैत्तिरीय, काठक, मैत्रायणी और कपिष्ठल। शतपथ ब्राह्मण के शुक्ल यजुर्वेद का ब्राह्मण ग्रंथ है। इसमें पुनर्जन्म का सिद्धांत, जल प्लावन कथा, पुरु पुरुखा उर्वशी आख्यान तथा पुरुष मेघ का वर्णन है। साम का अर्थ संगीत अथवा गान से होता है। सामवेद में यज्ञों के अवसर पर गाए जाने वाले मंत्रों का संग्रह है। जो व्यक्ति इन मंत्रों को गाता था, उसे उद्गाता कहा जाता था।
सामवेद में कुल एक हज़ार आठ सौ पचहत्तर ऋचाएँ हैं, जिनमें पचहत्तर जबकि कुछ विद्वानों के अनुसार निन्यानवे को छोड़कर शेष सभी ऋग्वेद में भी उपलब्ध है। सामवेद की मुख्य शाखाएँ कौथुमीय, राणायनीय और जैमिनीय हैं। अथर्ववेद में बीस कांड, सात सौ तीस सूक्त और पाँच हज़ार नौ सौ सतासी मंत्र हैं। इनमें बारह सौ मंत्र ऋग्वेद के हैं। अथर्ववेद के मंत्रों का उच्चारण करने वाले पुरोहित को ब्राह्मणा कहा जाता है। अथर्ववेद में मगध तथा अंग दोनों दूरस्थ दोनों दूरस्थ प्रदेश कहा गया है। इसमें सभा एवं समिति को प्रजापति की दो पुत्रियों कहा गया है। इसमें सामान्य मनुष्य के विचारों, विश्वासों और तथा अंधविश्वासों का विवरण मिलता है। अथर्ववेद की दो शाखाएँ उपलब्ध है, पिप्पलाद तथा शौनक। याज्ञवल्क्य गार्गी के प्रसिद्ध संवाद का उल्लेख बृहदारण्यक उपनिषद में है। कठोपनिषद में यम और निचे निचे नचिकेता का संवाद उल्लिखित है। कठोपनिषद कृष्ण यजुर्वेद का उपनिषद है। सत्यमेव जयते शब्द मुंडकोपनिषद से लिया गया है। अथर्ववेद में एकमात्र ब्राह्मण गोपथ ब्राह्मण है। इसका कोई आरण्यक नहीं है। उपनिषद दर्शन पर आधारित पुस्तकें हैं। इनमें वेदा इन्हें वेदांत भी कहा जाता है। उपनिषद का अर्थ शिष्य द्वारा ज्ञान प्राप्ति हेतु गुरु के समीप बैठना है। उपनिषद में प्रथम बार मोक्ष की चर्चा मिलती है। यह शब्द श्वेताश्वतर उपनिषद में पहली बार आया है। वेदांग की छह वेदांग की संख्या छह है। ये है शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद एवं ज्योतिषी। शुल्ब सूत्र में यज्ञीय वेदियों को मापने, उनके स्थान चयन तथा निर्माण आदि का वर्णन है। पुराणों की संख्या अठारह है। यह है मत्स्य, मार्कंडेय, भविष्य, भागवत, ब्रह्मांड, ब्रह्मवैवर्त, ब्रह्म, वामन, वराह, विष्णु, वायु, अग्नि, नारद, पद्म, लिंग, गरुड़, कूर्म, स्कंद पुराण। इसकी रचना लोमहर्ष ऋषि तथा उसके पुत्र उग्र श्रवा द्वारा की गई है। इनमें भविष्यत काल शैली में कलयुग के राजाओं का विवरण मिलता है। हिंदू पौराणिक कथा के अनुसार समुद्र मंथन हेतु मथानी के रूप में मंदराचल पर्वत तथा रस्सी के रूप में सर्पों के राजा वासुकी का प्रयोग किया जाता था, किया गया है। इसमें विष्णु के कूर्मावतार धारण का पर मंदराचल पर्वत पर उसके ऊपर रखा गया था।
अनु, द्रुह्य, पुरु, यदु, तुर्वस को पंचजन कहा जाता है कहा गया है। जन के अधिपति को राजा कहा जाता था। कुलुप कुलप परिवार का स्वामी पिता अथवा बड़ा भाई होता था। ग्राम का मुखिया ग्रामणी तथा विष का प्रमुख विषपति कहलाता था। दशराज यज्ञ का उल्लेख ऋग्वेद के सातवें मंडल में मिलता है। इस युद्ध में प्रत्येक पक्ष में आर्य एवं अनार्य थे। यह युद्ध परुष्णी नदी आधुनिक नाम रावी नदी के तट पर लड़ा गया था। दशराज युद्ध के भरतों के राजा सुदास त्रित्सु राजवंश तथा दस राजाओं के एक दस राजाओं के एक संघ, इनमें पंचजन तथा पाँच लघु जनजातियों आलिन, पक्त, भलान, शिव, विषाणिन के राजा सम्मिलित के के मध्य हुआ है। इस युद्ध में सुदास की विजय हुई। सुदास के पुरोहित वशिष्ठ थे। ऋग्वैदिक युग में राजा भूमि के स्वामी नहीं था। वह प्रधानता युद्ध में जन का नेता होता था। विदथ आर्यों की प्राचीन संस्था थी। ऋग्वेद में पुरोहित, सेनानी तथा ग्रामणी का उल्लेख मिलता है। पुरोहित युद्ध के समय राजा के साथ जाता था। अस्पस, गुप्तचर तथा दूत नामक कर्मचारियों का भी उल्लेख मिलता है। ऋग्वैदिक समाज की सबसे छोटी इकाई परिवार या कुल होती थी। ऋग्वैदिक समाज पितृसत्तात्मक समाज था। वरुण सूक्त में शुनःशेष आख्यान से ज्ञात होता है कि पिता अपनी संतान को बेच सकता था। ऋग्वैदिक कालीन में समाज प्रारंभ में वर्ग विभेद से रहित था। ऋग्वेद में वर्ण शब्द का अर्थ था अर्थ में तथा कहीं कहीं व्यवसाय चयन के अर्थ में होता है। ऋग्वेद के दसवें मंडल में पुरुष सूक्त के सर्वप्रथम शूद्र शब्द मिलता है। इसमें विराट पुरुष के विभिन्न अंगों के चारों वर्णों की उत्पत्ति बताई गई है। विराट पुरुष के मुख से ब्राह्मण, भुजाओं से राजन्य क्षत्रिय, उरुजंघा भाग से वैश्य तथा पैरों से शूद्र उत्पन्न हुए। गोत्र शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद में हुआ है। गोत्र शब्द का मूल अर्थ है गोष्ठ अथवा वह स्थान जहाँ समूचे कुल का गोधन पाला जाता है, परंतु बाद में इसका अर्थ एक ही मूल पुरुष से उत्पन्न लोगों का समुदाय समुदाय को हो गया। गोत्र प्रथा की स्थापना उत्तर वैदिक काल में हुई थी। आर्यों द्वारा अनार्यों को दिए गए विभिन्न नाम हैं। अब्रह्मण वेदों को न मानने वाले, अयज्वण यज्ञ न करने वाले, अनासः बिना नाक वाले, अदेवयु देवताओं को न मानने वाले, अर्वत वैदिक व्रतों का पालन न करने वाले, मृदुवाक कटु वाणी वाले।
शतपथ ब्राह्मण शतपथ ब्राह्मण में शतपथ ब्राह्मण में पत्नी को पति की अर्धांगिनी कहा गया है। ऋग्वेद को जाय दस्तम अर्थात पत्नी की पत्नी ही गृह है कहकर उसके महत्व को स्वीकार किया गया है। कन्या की विदाई के समय उपहार एवं द्रव्य दिए जाते थे, उसे वहतु कहा जाता है। स्त्रियों में पुनर्विवाह एवं नियोग प्रथा प्रचलित थी। नियोग प्रथा से उत्पन्न संतान क्षेत्रज कहलाते कहलाती थी। समाज में सती प्रथा के प्रचलन का उदाहरण नहीं मिलता है। जो कन्याएँ जीवन भर कुमारी रहती थी, उन्हें अमाजू कहा जाता था। ऋग्वेद में घोषा, लोपामुद्रा, विश्वावारा, अपाला आदि स्त्रियाँ शिक्षित थी, जिन्होंने कुछ मंत्रों की रचना भी की थी। लोपामुद्रा अगस्त्य ऋषि की पत्नी थी। आर्य मांसाहारी तथा शाकाहारी दोनों प्रकार के भोजन करते थे। भोजन में दूध, घी, दही आदि का विशेष महत्व था। दूध में पकी हुई खीर क्षीरपा कौदन का उल्लेख मिलता है। जौ के सत्तू को दही में मिलाकर करम्भ नामक खाद्य पदार्थ बनाया जाता था। ऋग्वैदिक काल में तीन प्रकार के वस्त्र प्रचलित थे, नीवी, वासस एवं अधिवासस। स्त्री एवं पुरुष आभूषण पहनते थे। ऋग्वैदिक आर्य आर्य आमोद प्रमोद का जीवन व्यतीत करते थे। रथ दौड़, घोड़ घोड़ा घुड़दौड़ तथा पासा खेल उनके मनोरंजन के साधन थे। वाद्यों के झांझ, मंजीरे, दुंदुभि, करकरी, वीणा, बांसुरी आदि का उल्लेख मिलता है। आर्यों की संस्कृति संस्कृति मूलतः ग्रामीण थी। कृषि और पशुपालन उसके आर्थिक जीवन का मूल आधार था। ऋग्वैदिक में पशुपालन की पशुपालन की तुलना में कृषि का उल्लेख बहुत कम मिलता है। ऋग्वैदिक में मात्र 24 मंत्रों में ही ऋषि का उल्लेख मिलता है। उर्वरा या या क्षेत्र कृषि योग्य भूमि को कहा जाता था। बटाई, बुआई, कटाई, मड़ाई आदि क्रियाएँ से लोग परिचित थे। ऋग्वैदिक में कुलिया, नहर, कूप तथा अवट खोदकर बने हुए गड्ढे, अश्मचक्र, रहट की चर चरखी आदि का उल्लेख है। ऋग ऋग्वैदिक समाज में व्यवसाय अनुवांशिक हेरिडिटरी नहीं थे। ऋग्वैदिक में तक्षा, बढ़ई, स्वर्णकार, चर्मकार, वाय जुलाहे, कर्मा धातु कर्म कर्म करने वाले, कुम्हार आदि का उल्लेख मिलता है। कताई बुनाई का कार्य स्त्री पुरुष दोनों करते थे। ऋग्वैदिक से पता पता चलता है कि सिंध सिंध तथा गांधार प्रदेश सुंदर ऊनी वस्त्रों के लिए विख्यात था। व्यापार अदला बदली प्रणाली पर आधारित थी। विनिमय के माध्यम से रूप में निष्क का उल्लेख हुआ है। व्या व्यापार वाणिज्य प्रधानता पणी वर्ग के लोग करते थे। ऋग्वैदिक आर्य लोहे से परिचित नहीं थे।
ऋग्वैदिक कालीन शताब्दी शब्दावली एवं अर्थ। निवी कमर के नीचे पहना जाने वाला वस्त्र, वासस कमर के ऊपर पहना जाने वाला वस्त्र, अधिवासस ऊपर से धारण किया जाने वाला चादर या ओढ़नी, तक्षा बढ़ई, कर्मा धातु कर्म करने वाले, वेकनाट सूदखोर, अरित्र पतवार, आरित्र नाविक। वैदिक साहित्य में ऋग्वेद प्राचीनतम ग्रंथ है जिसमें हमें सर्वप्रथम बहुदेववाद का दर्शन प्राप्त होते हैं। यास्क वैदिक साहित्य में ऋग्वेद प्राचीनतम ग्रंथ है जिसमें हमें सर्वप्रथम बहुदेववाद का दर्शन प्राप्त हुआ है। यास्क के निरुक्त के अनुसार ऋग्वैदिक देवताओं की संख्या मात्र तीन बताई गई है। ऋग्वेद में एक अन्य स्थल पर प्रत्येक लोक में ग्यारह देवताओं का निवास मानकर उनकी संख्या तैंतीस बताई गई है। ऋग्वैदिक देवताओं का वर्गीकरण तीन तीन वर्गों में किया गया है। पृथ्वी के देवता पृथ्वी, अग्नि, बृहस्पति, सोम आदि। आकाश के देवता वरुण, सूर्य, मित्र, पूषण, विष्णु, अश्विन आदि। अंतरिक्ष के देवता इंद्र, पर्जन्य, रुद्र, आप, वायु, वात आदि। इंद्र को विश्व का स्वामी कहा गया है। इन्हें पुरंदर अर्थात किलों को तोड़ने वाला कहा गया है। ऋग्वेद में सर्वाधिक सूक्त 250 इंद्र को समर्पित है। इंद्र को आर्यों का युद्ध नेता तथा वर, वर्षा का देवता माना जाता है। ऋग्वेद में अग्नि को दो सौ सूक्त समर्पित है और इस काल में के दूसरे सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता हैं। ऋग्वैदिक देवताओं के में सोम को तीसरा स्थान प्राप्त है। वरुण को समुद्र का देवता एवं ऋतु को नियामक माना जाता है। वरुण को वैदिक सभ्यता में नैतिक अवस्था का प्रधान माना जाता है। इसी कारण उसे ऋण अस्थय गोपा भी कहा जाता है। ईरान में वरुण को अहुरम अहुर मजदा तथा यूनान में ओरनोज के नाम से जाना जाता है। ऋग्वेद में नौवें मंडल में सभी 114 मंत्र सोम को समर्पित है। वनस्पतियों एवं औषधियों के देवता पूषण हैं। इनके रथ को बकरे द्वारा खींचते हुए प्रदर्शित किया गया है। जंगल की देवी अरण्यानी जबकि ज्ञान की देवी सरस्वती थी। उत्तर वैदिक काल में अनु, ध्रुव, तुर्वश, क्रिवी, पुरु, भरत आदि जानों का लोप हो गया है। शतपथ ब्राह्मण में कुरु और पंचाल को वैदिक सभ्यता का सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि बताया गया है। छंदोग्योपनिषद से ज्ञात होता है कि कुरु जनपद में कभी ओले नहीं पड़े और न ही टिड्डियाँ के उपद्रव के कारण अकाल ही पड़ा। उत्तर वैदिक काल में काशी, कौशल, कुरु, पंचाल, विदेह, मगध, अंग आदि प्रमुख राज्य हैं। उपनिषद में कुछ क्षत्रिय राजाओं के उल्लेख प्राप्त होते हैं।
विदेह के जनक पांचाल के पांचाल के राजा प्रवाह प्रवाहण विदेह के जनक विदेह के जनक पांचाल के राजा प्रवाहण जाबाली, कैकेय के राजा अश्वपति और काशी के राजा अजात शत्रु प्रमुख थे। विभिन्न दिशाओं में राजा के विभिन्न नाम। पूर्व में सम्राट, पश्चिम में स्वराट, उत्तर में विराट, दक्षिण में भोज और मध्य में राजा। ऐतरेय ब्राह्मण में सर्वप्रथम राजा की उत्पत्ति का सिद्धांत मिलता है। ऐतरेय ब्राह्मण में कहा गया है कि समुद्र पर्यंत पृथ्वी का शासक एकराट होता है। अथर्ववेद में एकराट सर्वोच्च शासक को कहा गया है। अथर्ववेद में परीक्षित को मृत्युलोक का देवता कहा गया है। छांदोग्योपनिषद और बृहदारण्यक उपनिषद में उद्दालक आरुणि एवं उनके पुत्र श्वेतकेतु के बीच ब्रह्म एवं आत्मा की अभिन्नता के विषय में संवाद है। अथर्ववेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियाँ कहा गया है। वैदिक काल में सभा और समिति नामक दो संस्थाएँ राजा की निरंकुशता पर नियंत्रण रखती थी। संभवतः सभा कुलीन या वृद्ध मनुष्यों की संख्या थी, जिसमें उच्च कुल में उत्पन्न व्यक्ति ही भाग ले सकते थे। इसके विपरीत समिति सर्वसाधारण की सभा थी, जिनमें जनों के सभी व्यक्ति अथवा परिवारों के प्रमुख भाग ले सकते थे। सभा ऋग्वैदिक के सभा ऋग्वैदिक में आठ बार उल्लेख मिलता है। ऋग्वेद में समिति को छह बार उल्लेख मिलता है। उत्तर वैदिक काल में सभा में महिलाओं की भागीदारी बंद कर दी गई थी। संहिता एवं ब्राह्मण काल तक समिति का प्रभाव कम हो गया था और यह केवल परामर्शदायिनी परिषद ही रह गई। राजसूय यज्ञ में रत्न हविष उत्सव के समय राजा के रत्तिन के घर जाता था। अलग अलग ग्रंथों में में रत्नियों की संख्या अलग अलग प्राप्त होती है। शतपथ ब्राह्मण में सर्वाधिक बारह रत्नियाँ का उल्लेख है। पुरोहित राजा का प्रमुख परामर्शदाता, सेनानी सेना का प्रमुख, ग्रामणी और ग्रामणी ग्राम का मुखिया, महिषी राजा की पत्नी, सूत रथ सेना का नायक, संग्रहीता कोषाध्यक्ष, भागदूत कर एकत्र करने वाला अधिकारी।
अक्षवाप अक्षवाप आय व्यय गणनाक्ष धूत क्रीड़ा में राजा का मित्र पालागल विदूषक क्षत्रिय क्षत्रा प्रतिहारी या दैवारिक। शतपथ ब्राह्मण तथा काठक संहिता में गोविकर्तन गवाध्यक्ष तक्षा बढ़ई तथा रथ रथकार रथ बनाने वाला का नाम भी रत्नियों की सूची में मिलता है। शतपथ ब्राह्मण में राजसूय यज्ञ का विस्तृत वर्णन है। राजसूय यज्ञ में राजा का अभिषेक सत्रह प्रकार के जल से किया जाता था। पारिवारिक जीवन ऋग्वैदिक काल के समान था। समाज पितृसत्तात्मक था। ऐतरेय ब्राह्मण से पता चलता है कि अजीगर्त ने अपने पुत्र शुनःशेप को सौ गायों को लेकर बलि के लिए बेच दिया था। उत्तर वैदिक काल में समाज चार वर्णों में विभक्त था ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। ऐतरेय ब्राह्मण में चारों वर्णों के कर्तव्यों का वर्णन मिलता है। क्षत्रिय या राजा भूमि का स्वामी होता था। वैश्य दूसरे को कर देते थे। अन्य अन्य से बलिकृत। शूद्र के तीनों वर्णों का सेवक अन्यस्थ श्रेष्ठ कहा गया है। ऐतरेय ब्राह्मण में कन्या को चिंता का कारण माना जा माना गया है। मैत्रायणी संहिता में स्त्री को पासा तथा सुरा के साथ तीन प्रमुख बुराइयों में गिनाया गया है। बृहदारण्यक उपनिषद में याज्ञवल्क्य गार्गी संवाद का उल्लेख है। उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों की दशा में गिरावट आई। छांदोग्योपनिषद में केवल तीन आश्रमों का उल्लेख है, जबकि सर्वप्रथम चारों आश्रमों का उल्लेख जलालोपनिषद में मिलता है। ये थे ब्रह्मचर्य पच्चीस वर्ष, गृहस्थ पच्चीस से पचास वर्ष, वानप्रस्थ पचास से पचहत्तर वर्ष तथा संन्यास पचहत्तर से सौ वर्ष। मनुष्य की आयु सौ वर्ष मानकर प्रत्येक आश्रम में पच्चीस वर्ष आयु निर्धारित की गई। बौधायन धर्मसूत्र के अनुसार गायत्री मंत्र द्वारा ब्राह्मण बालक का उपनयन संस्कार वसंत ऋतु में आठ वर्षों की अवस्था में किया जाता था। त्रि त्रिष्टुप मंत्र द्वारा क्षत्रिय बालक का उपनयन संस्कार ग्रीष्म ऋतु में ग्यारह वर्ष की अवस्था में किया जाता था। जगती मंत्र द्वारा वैश्य बालक का उपनयन संस्कार शरद ऋतु में बारह वर्ष की अवस्था में होता था। वैदिक काल में जीविकोपार्जन हेतु वेद वेदांग पढ़ाने वाले अध्यापक उपाध्याय कहलाता था।
ब्रह्मवादिनी वे कन्याएँ थी जो जीवन भर आश्रम में रहकर शिक्षा प्राप्त करती थी, जबकि साधुवधु विवाह पूर्व तक शिक्षा प्राप्त करने वाली कन्याएँ थीं। गृहस्थ आश्रम में मनुष्य को पाँच महायज्ञ का अनुष्ठान करना पड़ता था। ये पाँच यज्ञ हैं ब्रह्मयज्ञ, प्राचीन ऋषियों के प्रति श्रद्धा प्रकट करना, देवयज्ञ, देवताओं का सम्मान, भूतयज्ञ, सभी प्राणियों के कल्याणार्थ, पितृयज्ञ, पितरों के तर्पण हेतु, मनुष्य यज्ञ, मानव मात्रा के कल्याण हेतु। शतपथ ब्राह्मण में कृषि की चारों क्रियाओं का उल्लेख हुआ है। यह है जुताई, बुआई, कटाई और मड़ाई। काठक संहिता में चौबीस बैलों द्वारा हलों को खींचने का उल्लेख मिलता है। उत्तर वैदिक काल में उत्तर भारत में लोहे का प्रचार हुआ। उत्तर वैदिक साहित्य में लोहे को कृष्ण अयस कहा गया है। तैत्तिरीय संहिता में ऋण के लिए कुसीद तथा शतपथ ब्राह्मण में उधार देने वाले के लिए कुसीदिन शब्द मिलता है। माप की विभिन्न इकाइयों थी निष्क, शतमान, कृष्ण पाद आदि। कृष्ण संभवतः बाट की मूलभूत इकाई थी। गुंजा तथा रत्तिका भी उसी के समान थी। रत्तिका को साहित्य में तुलाबीज कहा गया है। शतपथ ब्राह्मण में पूर्वी तथा पश्चिमी समुद्रों का उल्लेख मिलता है। वाजपेयी संहिता एवं तैत्तिरीय ब्राह्मण में विभिन्न व्यवसायों की लंबी सूची मिलती है। इनमें प्रमुख है रथकार, स्वर्णकार, लुहार, सूत, कुंभकार, चर्मकार और रज्जुकार आदि। स्त्रियाँ रंगाई, सुईकारी आदि में निपुण थी। उत्तर वैदिक काल में व्यापार वस्तु विनियम विनियमन पर आधारित था। उत्तर वैदिक काल में धर्म और दर्शन के क्षेत्र में महत्वपूर्ण परिवर्तन हुए। ऋग्वैदिक काल के वरुण, इंद्र आदि का स्थान प्रजापति, विष्णु एवं रुद्र शिव से लिया गया। यज्ञों में पशु बलि को प्राथमिकता दी गई तथा अन्य आहुतियाँ गौण होने लगी। राजसूय, अश्वमेध तथा वाजपेयी जैसे विशाल यज्ञों का अनुष्ठान किया जाने लगा। अग्निष्टोम यज्ञ सात दिनों तक चलता था। पहली बार शतपथ ब्राह्मण में पुनर्जन्म के पुनर्जन्म के सिद्धांत का उल्लेख मिलता है। उपनिषदों में ब्रह्म एवं आत्मा के संबंधों की व्याख्या की गई है। पुरुषार्थ के संख्या चार थी, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। धर्म, अर्थ तथा काम को त्रिवर्ग कहा गया। गृह सूत्रों में सोलह प्रकार के संस्कारों का उल्लेख है। यह है गर्भावन, पुंसवन, सीमंतोन्नयन, जातकर्म, नामकरण, निष्क्रमण, अन्नप्राशन, चूड़ाकर्म, कर्णवेध, विधारंभ, उपनयन संस्कार, वेदारंभ, केशांत, सर्व सर समावर्तन, विवाह एवं अंत्येष्टि। गृह गृह्य सूत्र में आठ प्रकार के विवाहों का उल्लेख है। यह है ब्रह्म, दैव, आर्ष, प्रजापत्य, गंधर्व, असुर, राक्षस एवं पैशाच विवाह।